Hello guys, welcome to back my channel. तो सुबह के बजे हैं साढ़े पाँच और मैंने सोचा कि मुझे क्यों ना यहाँ पे बहुत सारे कपड़े पड़े हुए थे तो मेरा काम भी नहीं हो पाया। तो मैंने सोचा कि आज मुझे सुबह सुबह कपड़े ही फ़ोल्ड करने हैं और थोड़े से इस्त्री भी करने हैं। तो मैं लग पड़ी हूँ यहाँ पे, अभी देखते हैं कितना टाइम लगता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे बहुत सारी ब्लैंकेट भी धोई थी मैंने कल। तो पूरा दिन ऐसे ही बीत जाता है काम में, पता नहीं चलता है क्या करूँ क्या नहीं करूँ। और मेरी बेटी माबिया छोटी है अभी, तो मुझे सबको देखना पड़ता है। तो मैं उसके उठने तक मैं ये कपड़े जो हैं वो फ़ोल्ड कर लूँगी और उसके बाद मैं थोड़ा बहुत टाइम माबिया को भी देती हूँ। तो चाय मैंने चढ़ा दी है, अभी मैं चाय चढ़ा के आई थी। तो देख, जब तक चाय बन जाती है तब तक मैं यहाँ पे काम कर लेती हूँ। तो बहुत मुश्किल होता है पूरा दिन काम संभालना। तो गाँव में तो बहुत ज़्यादा काम भी होता है, तो पूरा दिन काम बस करते करते पता है कि कमर टेढ़ी हो जाती है। तो ये हर घर की कहानी होती है। तो देखो ना, आजकल सर्दियों का टाइम है तो कपड़े भी इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि ये देखिए अभी तो बाहर बहुत ज़्यादा कपड़े पड़े हुए हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे कपड़े पूरे फोल्ड कर दिए हैं और जो इस्त्री करने वाले कपड़े हैं वो भी अभी मैं कर दूँगी। तो इस्त्री कर भी दिए हैं, थोड़े बहुत, थोड़े रह गए हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे कपड़े फोल्ड कर दिए हैं और मेरी चाय भी रेडी हो गई है। तो ये देखिए मैंने चाय रेडी कर दी है और सबने पी भी ली है। तो सभी चाय चुए पी के माबिया के पा माबिया उठ गई है और मैं माबू के पास आके यहाँ पे दस मिनट माबू को माबू के साथ खेलती हूँ और माबू के साथ थोड़ा सा एंजॉय करती हूँ और फिर माबिया फ्रेश फील करती है। तो फिर मैं माबिया को माउथ वॉश करवा के फिर उसको मैं सुबह का जो है प्रोटीन देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने माबिया को पूरी जो है खाने के लिए जो प्रोटीन, जो सेरेलैक वगैरह देना था वो मैंने दे दिया। तो अभी मैंने घर का जो साफ़ सफाई है वो मैंने कर दी। और ये इनकी अलमारी में कप, थोड़े कपड़े पड़े हुए थे फोल्ड करने वाले, वो मैंने अभी कर दिए यहाँ पे। तो बहुत सारा काम होता है फ्रेंड्स ऐसे कि पूरा दिन निकल जाता है, पता नहीं चलता है कैसे क्या काम करना है क्या नहीं। तो ये देखिए, ये छोटी-छोटी चीज़ों में ही हमारा टाइम निकल जाता है। तो आज खाने के लिए मैंने बना दिया है सब्ज़ी, भरथा बनाया है बैंगन का। तो और मैंने जो है आटा मैंने गूंद दिया है। तो सिर्फ अभी चपाती बनानी है। तो अभी सभी नहा रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना मुझे सफाई करनी चाहिए पहले। तो बस मैं नहा ली हूँ, नहा के आ गई हूँ। बस मुझे ये कपड़े थोड़े जो मैंने फ़ोल्ड किए थे वो मुझे लगाने थे। तो ये माबिया के कपड़े हैं, तो आगे पीछे हो जाते हैं फ्रेंड्स, तो इसलिए मुझे अच्छी तरह से फ़ोल्ड करके रखने पड़ते हैं। बार-बार एक कपड़ा लेने की वजह से सारे कपड़े आगे पीछे हो जाते हैं, तो इसलिए मुझे ये देखिए मैंने सारे कपड़े यहाँ पे बेबू के फ़ोल्ड करके रख दिए हैं। तो अभी ये बचे बुचे हैं ये भी रख दूँगी। और उसके बाद मैं उसके बाद भी बहुत सारे अभी काम पड़े हैं। उसके बाद मैं खाना खुना बना के पहले फिर मैं सफाई का काम करूँगी। तो ऐसे होता है कि मैं सुबह का जो मॉर्निंग टाइम है वो मैं इस तरह से काम करती हूँ। तो ये देखिए मैं सुबह सुबह जो भी जितने भी दिन के कपड़े धुले होते हैं वो मैं सुबह उठ के ही फ़ोल्ड करती हूँ फ्रेंड्स। मुझे नाइट को टाइम नहीं मिलता है फ़ोल्ड करने का, और मैं सुबह जल्दी उठ के फ़ोल्ड करके और उनको रख देती हूँ। ऐसे क्या होता है कि हमारा जो टाइम है वो भी सेव हो जाता है और टाइम की बचत भी हो जाती है, और हमारा बाकी का टाइम भी मिस काम जो है वो मिस नहीं होता, वो भी हम अपने टाइम का काम कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं बस अभी खाना वाना खिला खिलाऊंगी सबको। यहाँ पे माबू फिर से आ गई है। तो
तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यहीं पे एंड होती है। तो मुझे बताना कि मेरी फ़र्स्ट daily routine आपको कैसी लगी। तो मैं इससे भी अच्छी अच्छी आपके लिए daily routine video लेके आती रहूँगी। तो आज के लिए हमारी यही वीडियो है। तो बहुत लंबी हो गई थी वीडियो, तो मैंने सोचा कि अभी तो एंड करना ही चाहिए, पता नहीं कोई देखेगा कि नहीं। तो प्लीज़ प्लीज़ देखकर लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए फ्रेंड्स। जल्दी से लाइक कर दो और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। तो।
मैं बाहर भी घूमने के लिए हम जाते रहते हैं तो बाहर की भी आपको ब्लॉगिंग देखने को मिलेगी और daily routine video भी। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। तो thanks for watching my video. Bye bye.